नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में आप सीबीएसई बोर्ड के द्वारा आयोजित की गई सीटेट दिसंबर 2021 के दिनांक 27 दिसंबर शिफ्ट के पेपर के अंग्रेजी पार्ट का कंप्लीट सोल्यूशन देखने जा रहे हैं। यदि सीटेट दिसंबर 2021 के सभी शिफ्टों के पेपर का कंप्लीट सोल्यूशन देखना चाहते हैं तो इस वीडियो के समाप्त होने के बाद से आप इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करिएगा। और अगर चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा सीटेट की बेहतरीन तरीके से तैयारी करने के संदर्भ में। दोस्तों, इंग्लिश के पहले कुछ प्रश्न इस पैराग्राफ पर आधारित पूछे गए थे, तो पैराग्राफ के प्रश्नों को सॉल्व करने की सबसे अच्छी विधि यह है कि पहले आप प्रश्नों पर एक नज़र डाल लीजिए, ताकि आप पैराग्राफ को पढ़ रहे होंगे तो तुरंत आपको उसका उत्तर क्लिक करेगा। इस पर आधारित पहला प्रश्न पूछा गया था, which of the following statement is true about the snake oil, यानी कि सांप के तेल के बारे में कौन सा विकल्प सही है जो कि पैराग्राफ में मेंशन किया गया है, आपसे पूछा जा रहा है। अगला विकल्प प्रश्न देखिए, the reason why snake oil seller left town soon after selling it was that. तो आ, सांप का जो तेल था वो बेचने के तुरंत बाद जो सेलर था वो टाउन को क्यों छोड़ दिया। अगला प्रश्न देखिए पूछा गया था, choose the correct statement, native of North America used poultices of echinacea to treat. तो ये पैराग्राफ जब आप पढ़ेंगे तो आपको क्लियर होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, रीड द फॉलोइंग स्टेटमेंट। यहाँ पर दो स्टेटमेंट दिए गए हैं और कौन सा ट्रू है और कौन सा फॉल्स है आपको बताना है। अगला प्रश्न पूछा गया था, which one of the following word is most opposite in the meaning of the word outrageous used in paragraph two. तो पैराग्राफ दो में जो दिया गया है वर्ड आउटरेजियस, इसका आपको अपोजिट वर्ड बताना है, ठीक है। और इस पर आधारित जो अगला प्रश्न पूछा गया था, identify the type of adverb in the underlined part of the following sentence. यहाँ पर एक सेंटेंस दिया गया और जो अंडरलाइन किया गया है वो कौन सा एडवर्ब है ये आपसे पूछा जा रहा है, ठीक है। तो इस प्रकार के प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए आपको पैराग्राफ को पढ़ने की आवश्यकता नहीं होती है। तो सबसे पहले इसी पैराग्राफ, इसी प्रश्न को हम लोग सॉल्व कर लेते हैं। यहाँ पर सेंटेंस दिया गया है, echinacea has been used by the Indian for all kind of ailments long before doctor Meyer came along, यानी कि बहुत पहले से ये यूज किया जाता था भारत में, ऐसा कहा जा रहा है। तो ये क्या है, टाइम को रिप्रेजेंट कर रहा है, यानी एडवर्ब ऑफ टाइम है। ऑप्शन नंबर तीन सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, which of the following word mean the same as the word potent as used in paragraph three. तो पैराग्राफ तीन में जो वर्ड पोटेंट यूज किया गया उसका एक तरीके से सिमिलर वर्ड क्या होगा आपसे पूछा जा रहा है। और इस पर आधारित जो अंतिम प्रश्न पूछा गया था, आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, which part of the following sentence contains an error. यहां पर सेंटेंस दिया गया है, the landscape is beautiful in its own unique way. तो इस सेंटेंस में अगर एरर की बात करें तो इस पार्ट में गड़बड़ी है, in its own, in its own में यहाँ पर गड़बड़ी है, तो यहाँ पर देखिए सी वाले में गड़बड़ी है, ऑप्शन नंबर एक इसका सही जवाब हो जाएगा। तो देखिए दोस्तों, हमने अभी पैराग्राफ को पढ़ना शुरू नहीं किया और अभी बिना पढ़े आपने दो प्रश्नों का उत्तर निकाल लिया है। तो ये पहले प्रश्नों को देखने का फायदा होता है कि आप तो दो से तीन प्रश्न एक तो पहले अटेम्प्ट कर पाते हैं, और दूसरा फायदा ये होता है कि जब आप पैराग्राफ को पढ़ेंगे तो तुरंत आपको जो बचे हुए प्रश्न है उसका उत्तर क्लिक करेगा। अब चलिए पैराग्राफ को पढ़ते हैं।
पहला प्रश्न स्नेक ऑयल से संबंधित पूछा गया था, तो स्नेक ऑयल आपको पैराग्राफ में यहाँ पर दिख रहा है। चलिए इसके बारे में जल्दी से हम लोग पढ़ लेते हैं। It was dismissive term of the patent medicine, यानी कि ये स्नेक ऑयल जो आप स्नेक सांप का तेल हम लोग समझ रहे थे वो उससे संबंधित नहीं है, बल्कि ये एक टर्म है जो कि पेटेंट दवाओं के पेटेंट कराने से संबंधित है। ठीक है, ये एक टर्म है, ये एक शब्द है स्नेक ऑयल, जिसका यूज पेटेंट कराने से संबंधित है, दवाओं के पेटेंट कराने से, ये सांप के तेल से संबंधित नहीं है। ठीक है, यहाँ तक clear. It was dismissive term of the patent medicine often useless sold by travelling traders who always claimed miraculous cure of everything from baldness of snake bite. Selling snake oil was almost as risky as a business as cattle stealing. You might be thrown out the town in if your particular medicine. पहला प्रश्न पूछा गया था which of the following statement is true about the snake oil, यानी स्नेक ऑयल के बारे में निम्न में से कौन सा सत्य है। देखिए ये प्रश्न थोड़ा सा मिसप्रिंट है, यहाँ पर ट्रू ना होकर के not true होना चाहिए, अभी आपको एहसास हो जाएगा। देखिए यहाँ पर पैराग्राफ में अभी हमने जो पढ़ा उसमें पेटेंट मेडिसिन से जुड़ा हुआ वाक्य लिखा गया था, यानी कि ये दवाओं के पेटेंट कराने से संबंधित है, तो ये तो आपका पैराग्राफ में मेंशन किया गया, यानी ट्रू है। दूसरा देखिए selling of snake oil was risky business, ये भी पैराग्राफ में मेंशन किया गया था, यानी ये भी पैराग्राफ के अनुसार ट्रू है। तीसरा देखिए it was sold by travelling traders, ये ट्रैवलिंग ट्रेडर्स के द्वारा सेल किया जाता था, ये भी सही है पैराग्राफ के अनुसार। तो क्या तीन विकल्प आप सही कर सकते हैं? नहीं कर सकते हैं, इस वजह से ये ट्रू ना होकर के not true होगा। अगर not true कर देंगे तो देखिए ये सही था, ये सही था, ये सही था, यानी कि अब ये पैराग्राफ में चूंकि मेंशन किया गया है तो ये सही था, इस वजह से आपका उत्तर नहीं होगा, क्योंकि not true अगर पूछा गया रहता उस सेंस में। तो यहाँ पर देखिए snake oil was great demand in America, ये पैराग्राफ में कहीं मेंशन नहीं किया गया, इस वजह से यही आपका सही उत्तर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर चार सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था कि स्नेक ऑयल सेलर उसे बेचने के बाद से तुरंत टाउन को क्यों छोड़ देते थे, आपसे पूछा गया था। तो यहाँ पर देखिए उसका उत्तर दिया गया, consequently the smarter snake oil seller left town before their customers had much chance to evaluate the cure they had just bought, यानी कि जो उन्होंने खरीदा है उसके बारे में जैसे ही वो क्योर करने लगते हैं, उसका इवेल्युएशन करने लगते हैं, उससे पहले वो जो स्नेक ऑयल सेलर है वो शहर को छोड़ देते हैं, ये इसका रीजन दिया गया है। देखिए प्रश्न दिया गया है the reason why snake oil seller left town soon after selling it was that, तो ये फेल हो जाता था, ठीक है, इस वजह से जो इनके बारे में जो झूठे झूठे लंबे चौड़े दावे किए जाते थे इसमें ये फेल हो जाता था, इस वजह से वो जो बेचने के बाद से तुरंत शहर को छोड़ देते थे ताकि लोग इवेलुएट करके उनको क्लेम ना कर सके। तो ऑप्शन नंबर चार इसका सही जवाब है। एक प्रश्न आपसे पूछा गया था नेटिव टू नॉर्थ अमेरिका जो थे वो इचिनासिया का प्रयोग किस लिए करते थे, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं used it for teeth and gum disease. यहाँ पर प्रश्न आप देख सकते हैं choose the correct statement, native of the North America used poultices of echinacea टू ट्रीट, तो ये टीथ एंड गम डिजीज के लिए ये यूज किया जाता था। ऑप्शन नंबर टू सही जवाब है। अगला प्रश्न पूछा गया था रीड द फॉलोइंग स्टेटमेंट। यहाँ पर दो स्टेटमेंट दिए गए, दोनों को पढ़ करके आपको जवाब देना है कि कौन सा सही है और कौन सा गलत है। पहला दिया गया most of the medicine sold by travelling traders were plant based, और दूसरा दिया गया doctor S C F Meyer was a highly qualified physician. यहाँ पर देख सकते हैं doctor H C F Mayr के बारे में लिखा गया है a lay doctor with no medical qualification, और वहां पर प्रश्न में क्या कहा गया था, हाईली क्वालिफाइड बोला गया था, तो ये गलत है। तो पहला स्टेटमेंट जो है most of the medicine sold by travelling traders were plant based, तो ये सही है। और दूसरा जो दिया गया था कि doctor S C F Meyer was highly qualified physician, तो ये गलत था, यानी एक ट्रू है और बी फॉल्स है। दिए गए ऑप्शन में देखिए ऑप्शन नंबर तीन सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था which one of the following word is most opposite meaning to the word outrageous as used in para two of the passage. तो आउटरेजियस का मतलब यहाँ पर एक तरीके से अपमानजनक के सेंस में आया हुआ है, और इसका अपोजिट देखेंगे तो इसका अपोजिट हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन एक्सेप्टेबल। ऑप्शन नंबर तीन सही जवाब है। अगला प्रश्न पूछा गया था which of the following word mean the same as the word potent as used in para three of paragraph. तो यहाँ पर पोटेंट का मतलब प्रबल होता है, शक्तिशाली होता है, और इसके सेम मीनिंग मिलता जुलता कौन सा हो जाएगा, पावरफुल हो जाएगा। ऑप्शन नंबर टू सही जवाब है। दोस्तों प्रश्न संख्या एक सौ उनतीस से एक सौ पैंतीस तक दिए गए पैराग्राफ पर आधारित पूछा गया था, तो इसको भी हल करने से पहले जल्दी चलिए जल्दी से हम लोग प्रश्नों को देख लेते हैं। पहला प्रश्न पूछा गया था, आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, which of the following statement is not true about the transmission of S A R C C O V two, यानी दिए गए वायरस के ट्रांसमिशन के संदर्भ में निम्न में से कौन सा सही नहीं है, आपसे पूछा गया था। अगला प्रश्न पूछा गया है according to the expert from the UK and the US and Canada the S A R S C O V two virus वो क्या था, ये वायरस क्या था आपसे पूछा जा रहा है। अगला प्रश्न पूछा जा रहा है, आप अपने स्क्रीन पर देखिए, दिया गया है what according to the Jimenez should W H O and other public health organisation do to effectively deal with the problem. अगला प्रश्न पूछा गया है choose the correct option to fill in the blank in the following sentence. यहां पर दिया गया dash was the first establish the fact that COVID nineteen pandemic prominently spread through air. अगला प्रश्न पूछा गया था, आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, दिया गया था which of the following word is the same meaning as the word overwhelming as used in paragraph one. और इस पर आधारित अगला प्रश्न पूछा गया था which of the following word is the opposite in the meaning of the word consistent as used in the paragraph one. और इस पर आधारित जो अगला प्रश्न पूछा गया है, यानी कि अंतिम प्रश्न जो है एक सौ पैंतीस नंबर का, वो आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, which part of the following sentence contains an error. और यहाँ पर सेंटेंस दिया गया he asked him why was he reluctant to accept such a good offer. आपको इस प्रश्न को सॉल्व करने के लिए पैराग्राफ को पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। इस प्रश्न में अगर एरर की बात करें तो यहाँ पर देखिए बी वाले पार्ट में एरर है, वाई वाज ही रेलुकेंट, तो ऑप्शन नंबर 3 देखिए बी, ये वाला बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। चलिए जल्दी से पैराग्राफ को पढ़ लेते हैं। There is a consistent strong evidence to prove that the S A R S COVID two virus behind the COVID nineteen pandemic is predominantly transmitted through air, according to a new assessment public, uh, published on Friday in the Lancet Journal. The analysis by 6 experts from UK, US and Canada says public health measures to fail to treat the virus as predominantly the airborne route leaves the people unprotected and allow the virus to spread. तो यहाँ पर एक प्रश्न पूछा गया था, according to the experts from the UK, US and Canada the S A R C S COVID two virus, तो यहाँ पर पैराग्राफ में मेंशन किया गया था the airborne route leaves people unprotected. Option number 4 सही जवाब होगा। Although some studies in the past have suggested that COVID nineteen may spread through air, overall scientist literate on the subject has been inconclusive. In July last year, over 200 scientists from the 32 nations wrote to WHO saying there is a evidence that the coronavirus is airborne and, uh, even smaller particles can infect people. The evidence supporting airborne transmission is overwhelming and evidence supporting larger droplet transmission is almost non-existent, said Jose Luis Jimenez from the University of Colorado Boulder, uh, in the US. It is urgent that the World Health Organization and Health Public Health Organization adopt their description for the transmission of the scientist evidence so that focus on migration is put on reducing airborne transmission. Jimenez said studies has have confirmed, uh, these ev-, uh, events can not be adequately explained by close contact to touching shared surfaces or objects, the researchers said in their assessment. पहला प्रश्न इस पर आधारित जो पूछा गया था, which of the following statement is not true, यानी कि कौन सा सही नहीं है। तो अभी हमने पैराग्राफ में देखा it is not transmitted via close contact of touching share surface और ऑब्जेक्ट्स, तो ये इसका सही जवाब हो जाएगा। ऑप्शन नंबर 3 इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न पूछा गया था, what according to the Jimenez should W H O and other public health organisation do To effectively deal with the problem, तो उन्होंने ये बताया था to adopt their description of transmission to scientist scientific evidence to reduce airborne transmission. तो ऑप्शन नंबर चार इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न पूछा गया था choose the correct option to fill in the blank with the following sentence. यहाँ पर देखिए पूछा गया was the first establish the fact that COVID nineteen pandemic prominently spread through air. तो ये सबसे पहले लैंसेट जर्नल में पब्लिश किया गया था। ऑप्शन चार इसका सही जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था which of the following word has the same meaning in as the word overwhelming as use in paragraph one. तो ओवरहेल्मिंग यहाँ पर स्ट्रॉन्ग के सेंस में आया था, इस वजह से इसका सेम मीनिंग स्ट्रॉन्ग हो जाएगा। ऑप्शन नंबर एक सही जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था which of the following word is opposite in the meaning to the word consistent. Consistent का मतलब होता है लगातार, इसका अपोजिट बताना है। तो डिपेंडेबल यानी कि किसी पर निर्भर होना, ये इसका सही जवाब हो गया। अगला प्रश्न पूछा गया था which of the following is not an intrinsic criteria of a good text book, यानी कि एक अच्छे पुस्तक का इनमें से कौन सा एक आंतरिक गुण नहीं हो सकता। देखिए पुस्तक के अंदर की बात की गई है तो ऐसा विकल्प जो पुस्तक के बाहर हो वो हमारा उत्तर होगा, क्योंकि इंट्रिंसिक की बात की गई है, एक्सट्रिंसिक की बात नहीं की गई है। ठीक है, तो पहला देखिए लैंग्वेज एंड वोकेबलरी, तो पुस्तक की जो भाषा है और उसका जो शब्दकोश है वो बच्चों की मानसिक आयु के अनुरूप होना चाहिए। ये चूंकि आंतरिक भाग का था, इंट्रिंसिक ही आपसे पूछा गया था, तो आंतरिक भाग का है, इस वजह से आपका उत्तर नहीं होगा, क्योंकि आंतरिक भाग जो नहीं होगा वही आपका उत्तर होगा। दूसरा देखिए सब्जेक्ट मैटर, यानी कि जो भी सब्जेक्ट यूज किए गए हैं उस पुस्तक में उसका मैटर क्या है, वो बच्चों के मानसिक आयु के अनुसार होना चाहिए, तो ये भी आपका पॉजिटिव था, इस वजह से उत्तर नहीं होगा। तीसरा देखिए स्टाइल एंड प्लानिंग, अब बच्चों को कहानी के माध्यम से ही सब कुछ पढ़ाना है, तो कौन सी कॉन्सेप्ट को किस प्रकार से प्लान करके कहानी पिरोया जाए, ये पुस्तक के अंदर का एक मानदंड है, इंट्रिंसिक क्राइटेरिया, इस वजह से ये भी आपका उत्तर नहीं होगा। लेकिन अगर बात करें ऑप्शन नंबर चार की, प्रिंटिंग एंड बाइंडिंग, तो देखिए बाइंडिंग जो होता है वो पुस्तक के बाहर की एक तरीके से क्राइटेरिया है, ना कि अंदर की क्राइटेरिया है, तो इस वजह से ये बाइंडिंग निगेटिव सेंस था इंट्रिंसिक क्राइटेरिया के संदर्भ में। और साथ ही साथ ये जो प्रिंटिंग लिखा गया है ये पुस्तक के अंदर की बात नहीं की गई है, बल्कि पुस्तक पर जो मेन कवर होता है उस पर जो प्रिंट होता है उसकी बात की गई है। क्योंकि ये दोनों पार्ट जो हैं प्रिंटिंग और बाइंडिंग, ये एक्सट्रिंसिक क्राइटेरिया होते हैं पुस्तक के, इस वजह से यही जो है वो इंट्रिंसिक क्राइटेरिया का एक तरीके से पार्ट नहीं है, इस वजह से यही आपका उत्तर हो जाएगा, क्योंकि ये दोनों एक्सट्रिंसिक होते हैं ना कि इंट्रिंसिक होते हैं। ऑप्शन नंबर चार सही जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था a teacher of class five asks her student to listen to a short paragraph of six sentence twice, यानी कि छह वाक्यों का एक पैराग्राफ शिक्षिका ने बच्चों को दो बार सुनने के लिए कहा।
Then she asks them to work in group of four to write rewrite the paragraph nearer to what they heard and not exactly the same sentence. उसके बाद से शिक्षिका ने उन बच्चों को चार बच्चों के ग्रुप में विभक्त किया और उनसे फिर वही पैराग्राफ लिखने के लिए बोला नियरर टू, यानी कि बिल्कुल उसके समीप जो कि उन्होंने सुना है, लेकिन exactly not the same sentence, लेकिन बिल्कुल हूबहू वही वाक्य नहीं लिखना है। तो ये पूछा जा रहा है what is the task known as, तो ये जो क्रियाकलाप है ये किस नाम से जाना जाएगा आपसे पूछा जा रहा है। पहला देखिए दिया गया है क्रिएटिव राइटिंग, ये क्रिएटिव राइटिंग नहीं है। क्यों नहीं है? <clears throat> क्रिएटिविटी का मतलब ये होता है कि वहां पर बच्चे का अपना मौलिक विचार होगा, यानी कि खुद का विचार होगा। यहां पर विचार बच्चे का नहीं है, वो जो चीज उसने सुना है बस उसको अपनी भाषा में लिखना है। तो ये भाषा का रिप्रेजेंटेशन है, ना कि उसके मौलिक विचार का रिप्रेजेंटेशन है। तो चूंकि यहाँ पर मौलिकता नहीं है, इस वजह से क्रिएटिव आपका उत्तर नहीं होगा। दूसरा देखिए लिसनिंग एंड स्पीकिंग, लिसनिंग तो हो रहा है क्योंकि दो बार उसने कहानी पैराग्राफ को सुना है, तो लिसनिंग तो हो रहा है, लेकिन स्पीकिंग नहीं है। क्यों? क्योंकि सुनने के बाद से उसको लिखना है, ठीक है, राइटिंग करना है, ना कि स्पीकिंग करना है, तो इस वजह से ये गलत हो गया। चौथा विकल्प देखिए सेंटेंस डिक्टेशन। डिक्टेशन का मतलब होता है श्रुत लेख, यानी कि सुन करके लिखना। तो ये बात तो सही है, दो बार उसने सुना फिर लिखा, तो ये सेंटेंस डिक्टेशन नहीं है बल्कि पैराग्राफ डिक्टेशन है। पैराग्राफ डिक्टेशन इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। और जो सेंटेंस है वो कहीं ना कहीं पैराग्राफ का ही एक पार्ट है, तो जो चौथा ऑप्शन है वो तीसरे में इंक्लूडेड है। इस वजह से जो सबसे अप्रोप्रिएट आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर तीन पैराग्राफ डिक्टेशन इसका सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, a teacher finds out that some students feel difficulty in comprehending the detailed explanation of the passage and sentence structure in the language। यानी कि एक शिक्षिका यह नोटिस करती है कि भाषा की कक्षा में कुछ बच्चे इस बात में डिफिकल्टी महसूस कर रहे हैं, मतलब कि जो भाषा का अर्थ है उसका डिटेल एक्सप्लेनेशन समझने और पैसेज के सेंटेंस के स्ट्रक्चर को समझने में वो डिफिकल्टी यानी कि कठिनाई महसूस कर रहे हैं। उसके बाद से देखिए she provides them a good vocabulary and drills in structure in the same tricks. उसके बाद से शिक्षिका को जब ये एहसास हुआ कि बच्चों को कठिनाई हो रही है तो उसने एक तरीके से गुड वोकेबलरी यानी अच्छी शब्दावलियों के बारे में उनसे चर्चा किया और उसका अभ्यास कराया और structure with the same tricks और उस पर आधारित स्ट्रक्चर्स पर बहुत सारे उनको एग्जाम्पल्स दिए ट्रिक के माध्यम से। After some times she could be able to remove the difficulties of the students, यानी कुछ समय बाद वह बच्चों के इस समस्या को दूर करने में सक्षम हो गई। तो अब आपसे पूछा जा रहा है what type of assessment she conducted, यानी कि किस प्रकार का आकलन उसने किया था, मतलब शिक्षिका ने किस प्रकार का आकलन किया था। तो ये डायग्नोस्टिक असेसमेंट उसके द्वारा किया गया था, निदानात्मक आकलन किया गया था। मतलब कि बच्चों को जब कठिनाई समझ में आ गई, जब यहाँ पर पता चल गया कि हाँ बच्चों को यहाँ यहाँ प्रॉब्लम आ रहा है, तो ये निदानात्मक असेसमेंट हो गया। उसके बाद से फिर से उसने वो चीज़ों को बच्चों को टैकल करने के लिए, उनकी समस्याओं को टैकल करने के लिए फिर से उसी चीज़ को पढ़ाया, उसके बाद से बच्चों की समस्या दूर होगी। तो ये कौन सा है? डायग्नोस्टिक असेसमेंट है, यानी निदानात्मक बच्चों की समस्याओं को जानने के लिए जो आकलन किया जाता है वो निदानात्मक या फिर डायग्नोस्टिक होता है। ऑप्शन नंबर एक सही जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था while preparing the blueprint of a test in language, यानी कि एक भाषा में आकलन जो है, which one of the following step need not to be followed, इनमें से कौन सा एक स्टेप फॉलो नहीं किया जाना चाहिए। पहला दिया गया है वेटेज टू टीचिंग ऑब्जेक्टिव्स, यानी कि जो ऑब्जेक्टिव है, जो एम है टीचिंग का, वो फुलफिल हो पा रहा है नहीं या नहीं भाषा की कक्षा में, तो ये एक महत्वपूर्ण ब्लूप्रिंट होता है टेस्ट तैयार करने के दौरान। तो ये आपका विकल्प सही था, इस वजह से आपका उत्तर नहीं होगा, क्योंकि जो नहीं सही है वही आपका उत्तर होगा, क्योंकि नॉट पूछा गया है। दूसरा देखिए weightage to difficult, weightage to different forms of questions, तो ये भी एक तरीके से जितना ज़्यादा क्वेश्चंस फॉर्म होंगे उससे आकलन किया जा सकता है कि बच्चे को संज्ञान में वो चीज़ें समझ में आ रही हैं या नहीं आ रही हैं। तो डिफरेंट फॉर्म ऑफ क्वेश्चंस ये पॉजिटिव सेंस में, इस वजह से आपका उत्तर नहीं होगा। तीसरा देखिए वेटेज टू डिफिकल्टी लेवल, अब जो कुछ भी बच्चे को भाषा की कक्षा में पढ़ाया जा रहा है वह उनके मानसिक स्तर के अनुसार होना चाहिए, यानी उनका डिफिकल्टी लेवल उनके आयु ग्रुप और उनके मानसिक स्थिति के अनुसार होना चाहिए, तभी बच्चे समझ पाएंगे। तो ये भी पॉजिटिव था, इस वजह से आपका उत्तर नहीं होगा। लेकिन अगर बात करें ऑप्शन नंबर चार की, weightage to different writing style, तो इसका कोई खास मतलब नहीं होता है लैंग्वेज के क्लास में, तो ये चूंकि कम एक तरीके से इंपॉर्टेंस रखता है, इस वजह से यही आपका उत्तर हो जाएगा, क्योंकि आपसे निगेटिव वाला पूछा गया था। ऑप्शन नंबर चार सही जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, a teacher writes certain words clearly on the black board, एक टीचर ब्लैक बोर्ड पर यानी श्याम पट पर कुछ शब्द साफ शब्दों में लिखता है, and students note them down in their notebook, और जो छात्र हैं वो उसे अपनी कॉपी में लिखते हैं। Which one of the following is best suitable to describe this strategy of teaching spelling, यानी कि बच्चों को स्पेलिंग सिखाने के लिए यह कौन सा स्ट्रेटजी है। पहला दिया गया है प्ले मेथड, प्ले मेथड होगा नहीं क्योंकि बच्चे खेल के माध्यम से नहीं सीख रहे हैं, पहला विकल्प गलत। दूसरा देखिए ड्रिल मेथड, ड्रिल का मतलब होता है अभ्यास कराना, बच्चे बस ब्लैक बोर्ड से एक बार देख करके लिख रहे हैं, बार बार नहीं लिख रहे हैं, तो अगर बार बार लिखते हैं तो ये अभ्यास होता है, लेकिन एक ही बार लिखा जा रहा है, इस वजह से अभ्यास भी नहीं होगा, ड्रिल गलत हो गया। उसके बाद से चौथा देखिए डिक्टेशन मेथड, डिक्टेशन मतलब होता है श्रुत लेख, यानी सुन करके लिखना। अब बच्चे सुन करके नहीं लिख रहे हैं, ब्लैक बोर्ड से लिख रहे हैं, तो इस वजह से डिक्टेशन भी नहीं होगा। एक ही विकल्प बचा ऑप्शन नंबर तीन, ट्रांसक्रिप्शन मेथड। ट्रांसक्रिप्शन का मतलब यहाँ पर प्रतिलिपि होता है या फिर प्रतिलेखन होता है, अनुलेखन होता है, यानी देख करके लिखना। तो ये ऑप्शन नंबर तीन इसका बिल्कुल सटीक जवाब हो जाएगा। ट्रांसक्रिप्शन मेथड स्ट्रेटजी अपनाया जा रहा है टीचर के द्वारा, विकल्प तीन सही उत्तर है। अगला प्रश्न पूछा गया है, a child is noticed to have the following difficulties while learning the language, यानी भाषा सीखने के दौरान एक बच्चे को निम्नलिखित कठिनाइयों का सामना करना पड़ रहा है, ऐसा शिक्षक ने नोटिस किया। तो यहाँ पर देख लीजिए कौन कौन सी परेशानियाँ हैं। पहला है problems in learning the names and sound of letters, यानी कि जो ध्वनि होते हैं, जो वर्ण होते हैं, उनको, उनका नाम बोलने में बच्चे को दिक्कत हो रही है। दूसरा देखिए making mistakes when reading aloud, aloud मतलब कि जोर जोर से पढ़ना, यानी कि जब वो जोर जोर से किसी चीज़ को पढ़ रहा है तो उसमें वो गलती कर देता है। आगे देखिए visual disturbance when reading sentences of words, यानी कि जब वो सेंटेंस को देख रहा होता है और उसके सेंटेंस के शब्दों को देख रहा होता है तो उसे विजुअल डिस्टर्बेंस होता है, यानी देखने में दिक्कत होता है। और चौथा देखिए taking longer time to complete the written work, यानी रिटर्न वर्क को कंप्लीट करने में उसे ज़्यादा समय लगता है। तो यहाँ पर जो भी समस्या है कहीं ना कहीं उसको पढ़ने में दिक्कत को दिखाया जा रहा है। देखिए पहला जो नाम था उसका वो नाम नहीं पढ़ पा रहा था। उसके बाद से देखिए यहाँ पर तेज़ी से पढ़ने पर उसको दिक्कत हो रहा था, गलती हो जा रहा था। उसके बाद से देखिए विजुअल डिस्टर्बेंस हो रहा था जब वो वर्ड्स को पढ़ रहा था। तो ये कहीं ना कहीं पठन वैफल्य को दिखा रहा है। ऑप्शन नंबर एक डिसलेक्सिया इसका सही जवाब हो जाएगा, यानी पढ़ने में उसको अक्षमता है। ऑप्शन नंबर एक इसका सही विकल्प है। अगला प्रश्न पूछा गया था, a teacher teaches a lesson on Lucknow, यानी कि लखनऊ पर एक अध्यापक एक पाठ पढ़ा रहा है बच्चों को। After silent reading is done by students, मतलब कि बच्चों के द्वारा मौन रूप से पठन करने के बाद से सी आस्क्स फॉलोइंग क्वेश्चंस, उसके द्वारा निम्न प्रश्न पूछे गए। पहला पूछा गया why was Hazratganj not noisy, यानी हजरतगंज इतना शोरगुल वाला शहर क्यों नहीं था। दूसरा देखिए why Lucknow is called a city of Nawab, यानी लखनऊ को नवाबों का शहर क्यों कहा जाता है। अब आपसे प्रश्न पूछा जा रहा है which of the following type are more appropriate to define nature of these question A and B. तो दिए गए प्रश्नों का यहाँ पर नेचर क्या है आपसे पूछा जा रहा है। तो ये इन्फ्रेंशियल क्वेश्चन है, यानी आनुमानिक प्रश्न है, अनुमान लगाने वाला। ऑप्शन बी इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न पूछा गया था which of the following is not an advantage of silent reading, यानी कि मौन पठन का, मौन पठन का निम्न में से कौन सा गुण नहीं है। ठीक है, मौन वाचन या फिर मौन पठन एक ही सेंस है, तो कौन सा इसमें से गुण नहीं है आपसे पूछा जा रहा है। चौथा देखिए it develops tendency of self study in the students, यानी कि यह बच्चों में खुद से अध्ययन करने की प्रवृत्ति को बढ़ावा देता है। तो ये तो बिल्कुल पॉजिटिव था, इस वजह से आपका उत्तर नहीं होगा क्योंकि निगेटिव सेंस वाला आपसे पूछा जा रहा है, नॉट पूछा जा रहा है। ठीक है, तीसरा देखिए the student make meaning by comprehending the reflecting, comprehending and reflecting. तो बच्चे चीज़ों को समझ पाते हैं, उनका अर्थ समझ सकते हैं और रिफ्लेक्ट कर सकते हैं, मतलब कि आ, समझ करके किसी को व्यक्त कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर रिफ्लेक्ट का मतलब व्यक्त करना या फिर अभिव्यक्त करने से संबंधित है। तो ये भी बिल्कुल पॉजिटिव था, इस वजह से आपका उत्तर नहीं होगा क्योंकि मौन वाचन के माध्यम से आ, बच्चे पढ़ करके उसका अर्थ ग्रहण करते हैं, तो ये बिल्कुल पॉजिटिव था।
दूसरा देखिए, it saves energy of the students, ये बिल्कुल सही है। कैसे एनर्जी सेव किया जाता है? देखिए, जब भी, जब भी बच्चा, अ, एक तरीके से बोल करके वाचन करेगा, बोल करके पढ़ेगा, तो कुछ एनर्जी उसका लॉस जरूर होगा, लेकिन अगर वो मन में वाचन कर रहा है तो वो बोलने में जो एक्स्ट्रा एनर्जी जा रही थी वो उसकी बच जाएगी, सेव होगी, और अर्थ ग्रहण तो वो करेगा ही करेगा, चाहे मौन वाचन में करे या फिर, अ, बोल करके पढ़े। तो ये भी आपका पॉजिटिव था, इस वजह से उत्तर नहीं होगा। लेकिन पहले विकल्प की अगर बात करें, देखिए it removes hesitation and shyness of student. Students, अ, यहाँ पर हेजिटेशन का मतलब झिझक हो गया और शाइनेस मतलब शर्मीलापन। तो ये कहा जा रहा है कि, अ, मौन वाचन से बच्चों में, अ, जो शर्मीलापन है और जो उसका एक तरीके से संकोचीपन है वो दूर हो जाता है। ये विकल्प बिल्कुल निगेटिव था, इस वजह से आपका यही उत्तर हो जाएगा। क्यों दूर नहीं होता है? देखिए, अगर वो मौन वाचन नहीं करता, मतलब बोल बोल करके पढ़ता, तब उस कंडीशन में पूरे क्लास के बच्चों के बीच में वो अपने आप को अभिव्यक्त कर रहा होता, भले ही किताब पढ़ करके, लेकिन अपने आप को कर रहा होता। लेकिन अब चूंकि वो मौन वाचन कर रहा है तो, अ, एक तरीके से जो उसमें शर्मीलापन है और जो उसमें संकोचीपन है, झिझक है, वो दूर नहीं हुआ, वो अपने आप में ही पढ़ रहा है, ठीक है, दस लोगों के बीच में नहीं पढ़ रहा। तो ये ऑप्शन निगेटिव था, इस वजह से यही आपका उत्तर हो जाएगा, विकल्प एक सही जवाब है। अगला प्रश्न पूछा गया था, read the following statements about teaching method in English, यानी कि एक टीचिंग मेथड के बारे में निम्न स्टेटमेंट दिए गए हैं, इसको पढ़ करके आपको बताना है कि ये किस, अ, टीचिंग मेथड के गुण हैं, कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। चलिए पहले पढ़ लेते हैं। पहला दिया गया है, this method strategy was first introduce in Germany. तो यहाँ से आपको हिंट मिल गया कि इन चारों में से कौन सा जर्मनी में पहले बार यूज किया गया था, इंट्रोड्यूस किया गया था। दूसरा देखिए, it was widely used in Europe for teaching English. English को यूरोप में सिखाने के लिए बहुत ज़्यादा यूज किया गया था। The unit of teaching is word not a sentence, यानी कि, अ, इस स्ट्रेटजी के माध्यम से पढ़ाने का जो, अ, सबसे न्यूनतम इकाई है वो कि शब्द है, ना कि पूरा वाक्य है। अगला देखिए, the context is graded in standard format. अगला देखिए, the steps are from formal to functional. और अगला देखिए, phraseology can be best assimilated in interpretation. तो यहाँ पर जो अभी तक आपने पढ़ा इसके अनुसार इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार, ग्रामर कम ट्रांसलेशन मेथड। ये पहली बार जर्मनी में इंट्रोड्यूस किया गया था और इसका सबसे ज़्यादा प्रयोग यूरोप में अंग्रेजी भाषा को सिखाने के लिए किया गया था। इस मेथड में जो मदर टंग होता है उसमें बच्चे को ट्रांसलेट करके बताया जाता है शिक्षक के माध्यम से, लेकिन जो इसकी इकाई होती है वो पूरे सेंटेंस को नहीं बताया जाता है, बल्कि जिस भी शब्द में बच्चे को कठिनाई आ रही है उस शब्द को, अ, उसके मदर टंग यानी हिंदी में ट्रांसलेट करके बताया जाता है। वहीं ये बात बोला जा रहा था, the unit of teaching is word not sentence, यानी कि पर्टिकुलर किसी वर्ड के, अ, मीनिंग को हिंदी में बता करके उसका पूरा सेंटेंस का एक तरीके से, अ, मीनिंग निकाला जाता है ग्रामर क्रम ट्रांसलेशन मेथड में। तो ये इसका अप्रोप्रिएट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार। अगले प्रश्न में एक स्टेटमेंट दिया गया है और दूसरा रीजन दिया गया है और उस पर आधारित आपको चार विकल्प दिए गए हैं, बताना है कि कौन सा सही है। पहला यहाँ पर स्टेटमेंट दिया गया है, a sub skill approach to evaluation reflects the teachers intuition to identify the area where help is needed. इसका मतलब ये होता है कि अंतर्ज्ञान, यानी शिक्षक का अंतर्ज्ञान, यानी कि जो सब स्किल अप्रोच है इवेल्युएशन करने के लिए, यानी मूल्यांकन करने के लिए, वह टीचर के अंतर्ज्ञान का एक तरीके से रिफ्लेक्ट करता है और जहाँ पर सहायता की आवश्यकता है उसको आइडेंटिफाई करता है। तो ये विकल्प बिल्कुल सही है, क्योंकि बच्चा जो कुछ भी सीख रहा है वो टीचर के अंतर्ज्ञान को रिफ्लेक्ट जरूर करेगा कि बच्चे ने, बच्चे को टीचर ने क्या सिखाया है, साथ ही साथ कहाँ पर उसको हेल्प की आवश्यकता है इसको भी आइडेंटिफाई किया जा सकता है। तो ये विकल्प पॉजिटिव था, आपका उत्तर होगा। रीजन देखिए, the testing of writing and listening, यानी कि जो लेखन कौशल है और जो सुनने का कौशल है, श्रवण कौशल है, can be broken up to sub skills, ये सब स्किल में तोड़े जा सकते हैं, complemented by integrated language test. तो ये भी विकल्प आपका सही है, लेकिन दोनों इंडिविजुअली सही है, कोई किसी को व्याख्या नहीं कर रहा है। तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, both A and R are true and R is not the correct explanation of A. दोनों इंडिविजुअली सही तो हैं, लेकिन आर ए की व्याख्या नहीं करता है, ये इसका सही जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, a teacher read aloud half of the text, यानी कि तेजी से एक लेख का आधा भाग पढ़ता है, then ask learner in a group, तब एक ग्रुप में बच्चों को लिखने के लिए बोलता है, to write their own endings, what type of activity is this. उनको इस लेख का जो आधा पार्ट उसने बोला था तेजी से, उसका आधा भाग लिखने के लिए बोलता है। तो ये कौन सा एक्टिविटी आपसे पूछा जा रहा है? तो इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, एक्सपीरियंशियल एक्टिविटी, यानी प्रत्येक बच्चा अलग-अलग अनुभव के माध्यम से लिख रहा है कि इसका आगे का एंडिंग क्या हो सकता है। तो ये बच्चे का अनुभव है, इंडिविजुअल अनुभव है, इसलिए इसे एक्सपीरियंशियल एक्टिविटी कहेंगे। ऑप्शन नंबर एक सही जवाब होगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, which of the following might be the best strategy for developing vocabulary among the students, यानी बच्चों में जो शब्दकोश है उसको बढ़ाने के लिए कौन सा स्ट्रेटजी बेस्ट हो सकता है। यहाँ पर चौथा विकल्प देखिए, making sentences of all new words, ये कहा जा रहा है कि जितने भी नए वर्ड आए उसके लिए सेंटेंस बनाने के लिए बच्चों से कहा जाए। तो जब तक बच्चा उस नए वर्ड का मीनिंग नहीं समझेगा तब तक वो सेंटेंस नहीं बना पाएगा, ठीक है। तो ये आपका निगेटिव था, आपका उत्तर नहीं होगा। तीसरा देखिए, consulting the dictionary for every new word, प्रत्येक नए शब्द के लिए डिक्शनरी के लिए कहा जा रहा है, तो ये भी विकल्प निगेटिव है, क्योंकि आपके पास अगर 10 सब्जेक्ट मतलब 10 नए शब्द आ रहे हैं तो आपके पास इतना समय नहीं रहेगा कि बार बार आप डिक्शनरी को ओपन करिए। ये थोड़ा सा निगेटिव था, इस वजह से आपका उत्तर नहीं होगा। अगला देखिए, पहला विकल्प दिया गया है memorising the antonym and synonym, कभी भी रटना, याद करना, मेमोराइज करना, ये सभी चीज़ें हमेशा निगेटिव होती हैं, आपका उत्तर नहीं होगा।
एक ही विकल्प बचा option number two, guessing the meaning of the new word in given context, यानी दिए गए संदर्भ में जो नया वर्ड आ रहा है उसका अर्थ का अनुमान लगाना, ये सबसे ज़्यादा अप्रोप्रिएट होगा। क्योंकि आप देखेंगे कि कई बार आप जब पैराग्राफ पढ़ रहे होते हैं तो उसमें एक आध शब्द का मीनिंग आपको नहीं आता है, लेकिन उस पूरे पैराग्राफ के कॉन्टेक्स्ट में, उस पूरे पैराग्राफ के संदर्भ में आप उसका अर्थ निकाल सकते हैं अनुमान लगा करके कि ये इसका अर्थ क्या हो सकता है। तो ये मोस्ट अप्रोप्रिएट था, यही इसका सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था, multilingualism must be used as a resource so that, मतलब कि मल्टीलिंगुअलिज्म बहुभाषिकता को एक संसाधन के रूप में यूज करना चाहिए, क्यों? देखिए मल्टीलिंगुअलिज्म का मतलब ये होता है कि एक स्कूल में, एक विद्यालय में अलग-अलग पृष्ठभूमि के बालक आ सकते हैं जिनकी मातृभाषा अलग-अलग हो सकती है। तो सभी के मातृभाषा को सम्मान देना और सभी के मातृभाषा में इंटरेक्शन करने का मौका देना, ये मल्टीलिंगुअलिज्म है। मल्टीलिंगुअलिज्म ये नहीं कहता है कि सबको सबकी भाषा आनी चाहिए, लेकिन ये कह, जरूर कहता है कि सबकी भाषा का सम्मान होना चाहिए और सबको अपनी मातृभाषा में एक्सप्रेस यानी कि अपने आप को अभिव्यक्त करने का मौका मिलना चाहिए। तो अब देखिए इसे संसाधन क्यों कहा गया, तो विकल्पों पर पहले ध्यान दे लेते हैं। पहला विकल्प दिया गया है children can learn many languages, यहाँ पर भाषा सीखना नहीं है, ये विकल्प गलत हो गया। दूसरा देखिए teacher can learn many languages, यहाँ पर टीचर को लैंग्वेज सीखने की बात की जा रही है, ये भी गलत हो गया। चौथा देखिए children can confused with many languages, बच्चे बहुत सारी भाषाओं से कंफ्यूज हो सकते हैं, तो ये बहुभाषिकता का उद्देश्य नहीं है, ऑप्शन गलत हो गया। एक ही विकल्प बचा ऑप्शन नंबर तीन, देखिए every child feels secure and accepted, मतलब प्रत्येक पृष्ठभूमि से आए हुए बालक की मातृ भाषा जो है वो अलग-अलग हो सकती है, मदर टंग अलग-अलग हो सकती है, तो सभी बालक को कॉलेज में, माफ़ कीजिएगा विद्यालय में एक्सेप्ट किया जाए, इस वजह से उनको बहुभाषिकता का एक तरीके से रिसोर्स के तौर पर देखा जाता है कि बच्चा किसी भी पृष्ठभूमि से आया क्यों ना हो, किसी भी मातृभाषा को बोलने वाला क्यों ना हो, उसको एक्सेप्ट किया जाएगा स्कूल में, और साथ ही साथ वह सिक्योर महसूस करे। सिक्योर कैसे महसूस करेगा? जब उसको उसकी भाषा में प्रश्न पूछने का मौका दिया जाएगा, यानी अपने आप को एक्सप्रेस करने का मौका उसको उसके मातृभाषा में दिया जाएगा, ना कि एक फॉरेन लैंग्वेज में दिया जाएगा। तो ये मोस्ट अप्रोप्रिएट था और यही आपका सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न पूछा गया था story telling should be used frequently in classroom because it, मतलब कि कहानी कथन ज़्यादातर कक्षाओं में यूज क्यों करना चाहिए आपसे पूछा जा रहा है। चौथा विकल्प देखिए टीचेज डिफिकल्ट वर्ड्स, यानी ये कहा जा रहा है कि कहानी के माध्यम से कठिन वर्डों को सिखाया जा सकता है, ये विकल्प निगेटिव था, आपका उत्तर नहीं होगा। पहला देखिए इंटरटेन्स स्टूडेंट, बच्चों को सिर्फ मौज मस्ती के लिए, ये भी आपका विकल्प निगेटिव था, उत्तर नहीं होगा। दूसरा देखिए टीचेज मोरल्स, प्राइमरी स्तर की बात की जाए तो कोहलबर्ग के नैतिक सिद्धांत के अनुसार इस आयु वर्ग में बच्चों में नैतिकता नहीं आती अभी, क्योंकि प्राइमरी में कक्षा एक और दो का भी बालक है तो उनको भी आपको लेकर के चलना है। और कोहलबर्ग के सिद्धांत के अनुसार इस समय बच्चों में नैतिकता नहीं आएगी, भले ही आप उसको कितना भी कहानी सिखा लें, कितना भी पढ़ा लें, तो ये तो मोरल यानी नैतिकता उसमें आनी नहीं है, तो ये विकल्प ही निगेटिव हो गया। एक ही ऑप्शन बचा, ऑप्शन नंबर तीन, presents language as whole, option number तीन इसका सही जवाब होगा। यानी कि जो कहानी कथन है वो पूरे लैंग्वेज को रिप्रेजेंट करता है, इस वजह से ये मोस्ट अप्रोप्रिएट है कि कहानी के माध्यम से बच्चों को पढ़ाना चाहिए कक्षा में। ऑप्शन नंबर तीन सही जवाब होगा। दोस्तों हम लोग पेपर के बिल्कुल अंतिम पड़ाव में आ चुके हैं। अभी तक का ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट के माध्यम से जरूर बताइएगा, क्योंकि आपका एक कमेंट मुझे मोटिवेट करेगा ऐसे ही महत्वपूर्ण वीडियो लाने के संदर्भ में। इस पेपर का अंतिम प्रश्न पूछा गया था, लैंग्वेज एक्विजिशन मीन्स। एक्विजिशन का मतलब होता है अर्जन, भाषा अर्जन के संबंध में पूछा जा रहा है। देखिए भाषा अर्जन क्या होता है और भाषा को सीखना क्या होता है, दोनों में आप डिफरेंस समझ लीजिए। जब फॉर्मल तरीके से व्याकरण के नियमों के अंतर्गत कोई भाषा को सीखा जाता है तो वो भाषा लर्निंग है, लैंग्वेज लर्निंग है, यानी भाषा का अधिगम है। लेकिन अगर किसी इन्वायरमेंट की वजह से बिना प्रयास किए हुए और बिना ग्रामर के रूल्स के बगैर अगर कोई भाषा सीखी जाती है तो वो भाषा का अर्जन होगा। जैसे बच्चा जब परिवार में जन्म लेता है तो उसको ग्रामर नहीं बताया जाता हिंदी बोलने के लिए, वह इन्वायरमेंट में आने की वजह से अपने माता-पिता को और अपने समाज के लोगों को बोलते हुए देख रहा है तो उनसे इंटरेक्ट कर पाए, इस वजह से उनके भाषा को वो अडॉप्ट कर लिया और इसे ही भाषा अर्जन कहते हैं। यानी कि बिना व्याकरण के, बिना फॉर्मल सेटिंग के और साथ ही साथ बिना किसी प्रयास के जो भाषा को उसने सीखा है वो भाषा अर्जन है। और अगर व्याकरण के नियमों के अंतर्गत प्रयास के माध्यम से औपचारिक तरीके से उसने भाषा को सीखा है तो भाषा का अधिगम होगा। ठीक है, तो यहाँ पर भाषा के अर्जन से संबंधित प्रश्न पूछा जा रहा है कि भाषा अर्जन क्या है। तो पहला विकल्प देखिए, learning the rules of grammar of language. यहाँ पर रूल्स ऑफ ग्रामर कहा जा रहा है, जो कि विकल्प गलत है। ये भाषा के अधिगम में होगा, ना कि भाषा के अर्जन में होगा। भाषा अर्जन तो उसको इन्वायरमेंट से आ रहा था, ठीक है, तो रूल्स ऑफ ग्रामर भाषा अर्जन में नहीं आएगा, एक्विजिशन में नहीं आएगा, ऑप्शन गलत हो गया। तीसरा देखिए, learning of language consciously, consciously in formal setting. Consciously मतलब कि बच्चा बिल्कुल चेतन है, मतलब सचेत है, और फॉर्मल सेटिंग में मतलब विद्यालय के माध्यम से औपचारिक तरीके से सीखने की बात की जा रही है, तो ये आपका लर्निंग लैंग्वेज होता है, ना कि लैंग्वेज एक्विजिशन होता है। तो ये आपसे नहीं पूछा गया, एक्विजिशन के बारे में पूछा गया, इस वजह से आपका उत्तर नहीं होगा। चौथा देखिए, लर्निंग अबाउट अ लैंग्वेज, किसी भाषा को सीखने के संबंध में, ये विकल्प गलत है। भाषा सीखा नहीं जा रहा, भाषा अर्जित हो रहा है, इन्वायरमेंट के माध्यम से अपने आप को एक्सप्रेस करने के लिए बच्चा उनकी भाषा को एडॉप्ट कर ले रहा है, ठीक है, बिना किसी ग्रामर के रूल के, बिना किसी प्रयास के, ठीक है। तो एक ही विकल्प बचा, ऑप्शन नंबर टू। देखिए, learn, learning a language unconsciously, unconsciously मतलब कि अचेत रूप से, मतलब कि बच्चा एक्टिव होकर के उसको सीख नहीं रहा है, बल्कि अपने आप को एक्सप्रेस करने के लिए उनको कॉपी करते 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 वो सीख जाता है।
In informal setting, informal setting कहने का मतलब कि अनौपचारिक तरीके से, औपचारिक मतलब विद्यालय हो गया और अनौपचारिक तरीके से मतलब कि खेल खेल में या फिर घर पर रहते हुए ही उसने सीखा है। तो ये अनकॉन्शियसली यानी कि अचेत रूप से और इनफॉर्मल तरीके से सीखा हुआ लैंग्वेज है जो कि भाषा एक्विजिशन कहा जाता है, भाषा का अर्जन कहा जाता है। तो ये ऑप्शन नंबर टू इसका बिल्कुल अप्रोप्रिएट आंसर हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पर पूरा पेपर सॉल्व हो चुका है। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट के माध्यम से जरूर बताइएगा। साथ ही सीटेट दिसंबर 2021 के सभी शिफ्टों के पेपर का कंप्लीट सोल्यूशन देखने के लिए इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।